हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं एक Word problems डिस्कस करने जा रहा हूँ। ये PYQ 22-23 के क्वेश्चन पेपर में Series 2 में आया हुआ है। एक important question है, आज हम इसका सॉल्यूशन डिस्कस करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस टाइप के important questions के सॉल्यूशंस रेगुलरली मिल सकें। आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। Students, please comment on this video and subscribe our channel. Do like and share this video to your friends so that they can also benefit from it. Question क्या कहता है? In the given figure, O is the center of the circle. तो एक circle दिया हुआ है जिसका O एक centre है and QPR is a tangent to it at P. तो पॉइंट P पर एक tangent जा रही है QPR और हमें Prove करना है angle QAP plus angle APR is equal to 90 degree. तो इसको सॉल्व करने की हमारी अप्रोच क्या होगी? हम एक circle ड्रॉ कर लेंगे और circle की आइडेंटिटी लगाएंगे, उसके बेसिस पर हम कुछ रिलेशन निकालेंगे और उसको हम सॉल्व करेंगे। ये हमारा मंत्रा होगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का। आइए सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप चलते हैं जैसे जैसे दिया हुआ है। In the given figure O is the centre of circle. एक circle ड्रॉ कर लेते हैं, O उसका centre है and QPR is a tangent to it at P. तो एक पॉइंट P से टच होते हुए tangent निकाल देते हैं QPR, ठीक है। नेक्स्ट दिया है Prove that angle QAP। तो Q से एक लाइन ड्रॉ करते हैं, ये लाइन circle को B और A पर इंटरसेक्ट कर रही है और A से P तक इसे ज्वाइन करते हैं। तो एंगल QAP जो ये फ्लैश कर रहा है ये angle plus angle APR जो ये AP और PR के बीच में बन रहा है, इन दोनों का सम 90 डिग्री है, ये हमें Prove करना है, ठीक है। आइए सॉल्व करते हैं। तो पहले circle में देखते हैं, circle में OA और OP ये दोनों रेडियस हैं सेम circle की। तो इससे क्या निकलेगा कि हमारा जो दो एंगल है OAP और OPA दोनों इक्वल होंगे। क्यों होंगे? क्योंकि किसी ट्रायंगल में अगर साइड्स इक्वल होती हैं तो उनके ऑपोजिट एंगल भी इक्वल होते हैं। तो इस तरह से हमारा एंगल OAP और एंगल OPA इक्वल हो गए। नेक्स्ट हम देखते हैं जो QR है वो tangent है, ठीक है। तो circle की एक आइडेंटिटी लगती है जिससे क्या डिसाइड होता है, जो रेडियस है वो tangent से 90 डिग्री एंगल बनाती है। तो इससे क्या हो गया, हमारा जो एंगल OPR है ये हो गया 90 डिग्री, ठीक है। ये हमारे दो रिलेशन निकल आए। आइए आगे बढ़ते हैं। अब देखो OPR है हमारा 90 डिग्री, ठीक है, और ये OPR दो एंगल से मिलके बन रहा है। कौन कौन से? ये बन रहा है एंगल OPA और एंगल APR से। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि OPR is equal to 90 degree which is also equal to OPA plus APR is equal to 90 degree, ठीक है, क्योंकि OPR जो है वो OPA और APR का सम है।
अच्छा, अभी हमने एक रिलेशन निकाला था जिसमें OPA और OAP हमारे इक्वल थे, ठीक है। तो अगर OAP OPA के इक्वल है तो जो हमने OPR के दो एंगल बनाए थे उसमें OPA था, उसको हम OAP के बराबर रख सकते हैं। तो हमारा नया इक्वेशन क्या बन जाएगा, OAP जो OPA के बराबर था, OAP plus APR is equal to 90 degree, ठीक है ना। क्लियर हो गया ये आपको? अगर नहीं क्लियर हुआ है तो वीडियो को रोल बैक करके फिर से सुन लीजिए। फिर भी कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट में भेज दीजिए, I will try to come back to you ASAP. और अगर फर्स्ट टाइम आपने हमारे चैनल को विजिट किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस तरह के important questions लगातार मिल सकें। अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर लेना ये वीडियो ताकि उनको भी ये सॉल्यूशन क्लियर हो जाए। आइए समराइज कर लेते हैं। तो हमने circle की आइडेंटिटी देखी, क्योंकि रेडियस जो होती है वो tangent के परपेंडिकुलर होती है तो 90 डिग्री बनाती है। जो एंगल होता है उसको दो पार्ट में ब्रेक कर लेंगे, ठीक है। और जो ट्रायंगल बन रहा है उसमें दो रेडियस हैं और रेडियस के अपोजिट एंगल्स इक्वल होंगे, तो उनके रिलेशन को पहले वाले रिलेशन में हम जब रख देंगे तो हमारा सॉल्यूशन निकल आएगा जो हमें Prove करना था। इति सिद्धम।
बोर्ड के एग्जाम में फुल मार्क्स आप कैसे स्कोर कर सकते हैं, इसको स्टेप बाय स्टेप लिखने का तरीका आप हमारी वेबसाइट Sapling Academy dot in पे जाए, वहाँ पर आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप में सोल्यूशन मिल जाएगा। उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जिससे कि आप पूरा तरीका सीख सकते हैं और बोर्ड में एक भी मार्क आपका नहीं जाएगा। इस टॉपिक के ऊपर अगर आपको महारत हासिल करनी है, हमने इस टाइप के और भी PYQs लिए हुए हैं, Word problems ली हुई हैं, केस स्टडीज ली हुई हैं, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। उसके वीडियो सॉल्यूशन भी उसमें एम्बेडेड है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करना है, इसके ऊपर और मास्टरी करनी है, तो बिल्कुल जाकर के इसको बिल्कुल खा पी जाओ, खत्म कर दो इस टॉपिक को, इसके ऊपर पूरी मास्टरी कर लो। इस टॉपिक के ऊपर कोई भी क्वेश्चन आ जाए आपको, आपको बिल्कुल डर नहीं लगना चाहिए, कॉन्फिडेंस बना लो अपने अंदर। और कोई डाउट हो, कोई चीज़ नहीं समझ में आई हो, मुझे कमेंट में लिख देना। कोई क्वेश्चन ऐसा हो जो आपको बॉदर कर रहा हो, वो क्वेश्चन भी आप मुझे कमेंट में लिख देना, हम उसके ऊपर भी एक आपको सॉल्यूशन डिजाइन करके आपको सबमिट करेंगे। ठीक है बच्चों, wish you all the best, do well. जल्दी मिलेंगे एक नई केस स्टडी के साथ। Bye.
Student, this is the end of today's session. While we plan for next class, you go out with your friends, chill out and have fun. Bye bye.